Hello Friends, Welcome to Fit4Health. इसके बारे में जानकार आप भी अपनी डाइट में फिश वाइल को शामिल कर इसका फाइदा ले सकते हैं. ओमेगा 3, fatty acid को हमारी body नहीं बनाती. इसलिए हमें यह भूजन से ही लेना होता है. आपके शरीर को रुजाना 500 ओमेगा 3, fatty acid की जरूरत होती है. जिनकी डाइट में ओमेगा 3 fatty acid की कमी होती है. उन्हें यह सप्लिमेंट लेना होता है. फिश वाइल में दो ओमेगा 3S होते हैं, जिने DHA और EPA कहा जाता है. फिश वाइल सप्लिमेंट, liquid capsule या गोडी के रूप में आता है. High triglyceride, high blood pressure, heart attack और stroke आदी के खत्रे को कम करने के लिए भी फिश वाइल का सेबन किया जाता है. 30 प्रतीशत फिश वाइल omega 3S से बना होता है. जबकि बागी 70 प्रतीशत अन्य फैट स बोडी में cortisol और protein के तूटने के rate को भी कम करता है. साथ ही या muscles gain की speed को भी बढ़ा सकता है और sourness को भी कम कर सकता है. सही मात्रा में EPA और DHA लेने से triglyceride के level में कमी आ जाती है. एक meta analysis के मुताविक फिश वाइल लेने से high baseline, triglyceride वाले व्यक्तियों में 15 से 30 प्रतीशत की कमी देखी गई. फिश वाइल का 7 poor lipid profile वाले लोगों और ऐसे लोगों के लिए अच्छा रहता है जिनकी family में heart disease आम है यदि आपके परिबार में heart issues की समस्या है तो आप अपनी family history doctor को बता कर और उनकी सलाह लेकर इसका 7 कर सकते हैं. हो सकता है कि family history के मुताबिक अगर आपको healthy issues क्या शंका हो तो उसे काफी हद तक कम किया जा सकता है फिश वाइल का 7 depression से राहत देने और mood सही करने में काफी मदद करता है इसका प्रयोग antidepressant fluoxetine के जैसा है इसका उप्योग chronic depression के मामलों में किया जाता है human study के report के मुताबिक फिश वाइल के 7 से जोडो में सूजन की कमी देखी जाती है नियमित रूप से हैवी बजन उठाने से जोडो और टिश्यूज में सूजन आ जाती है इसलिए फिश वाइल लेने से सूजन से बचने या फिर कम करने में काफी मदद मिलती है फिश वाइल सरीर में insulin के स्तर भी सुधार करता है मुटापे से ग्रस्त लोग और metabolism disorder के शिकार लोगों को फिश वाइल का सेवन करने की सलाह दी जाती है कुछ हद तक फिश वाइल diabetes के जोखिम को भी कम कर सकता है यदि आप फिश का सेवन करते है तो आपको फिश वाइल सप्लिमेंट लेने की जरूरत नहीं होती है लेकिन यदि आप मचली का सेवन नही वाइल